नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो Stockmarket Study में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट्स और उसके टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में डिस्कशन करूंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि सारे वीडियोस जो है मैं आपको सिखाने के लिए और सारे डिटेल्स आपके साथ एज ए एजुकेशन पर्पस में शेयर करता हूँ। कोई भी मेरे तरफ से बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आपको किसी भी कंपनी के ऊपर काम करना है तो आपके रिस्क के हिसाब से जरूर करिएगा। तो चलो फटाफट शुरू कर लेते हैं आज के वीडियोस। तो सबसे पहले मैं जिस कंपनी के बारे में डिस्कशन करूँ उसका नाम है DEEPAK NITRITE। देखिए DEEPAK NITRITE एक आ, देखा जाए तो एक पॉपुलर कंपनी है और मेरे हिसाब से इंडिया में जितने सारे केमिकल सेक्टर कंपनी है उस कंपनी से मुझे थोड़ा सा इस कंपनी के ऊपर ज़्यादा लगाव है। तो लगाव मतलब इस कंपनी को मुझे अच्छा लगता है। उसके पीछे कुछ कारण भी है, उसके पीछे कुछ रीजंस भी है। तो बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया है कि सर जब DEEPAK NITRITE के बारे में आप बात करते हैं तो इतना कॉन्फिडेंट क्यों है, क्योंकि देखिए उसके पीछे लॉजिक है। देखिए सबसे पहली बात स्पेशलिटी केमिकल्स और देखिए फाइन केमिकल्स, इस तरीके से अलग-अलग प्रोडक्ट, साथ ही साथ अलग-अलग कंपनी प्रोडक्ट को तो बेचते ही है, कंपनी तैयार भी करते हैं। ओवरऑल कंपनी के जो पोर्टफोलियो हंड्रेड से भी ज़्यादा कंपनी का प्रोडक्ट है। मुझे इस कंपनी में जो खासियत सबसे लगता है, कंपनी 75% सोडियम नाइट्रेट के ऊपर कंपनी बिजनेस को फैला के रखा, मतलब 75% मार्केट शेयर अकेला DEEPAK NITRITE ही लेके रखा है। तो मेरे हिसाब से एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, एक बेस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिला है। और तो कंपनी की जो बिजनेस मॉडल्स है उस हिसाब से कंपनी का परफॉर्मेंस भी अच्छा दिखेगा। कंपनी का आर ओ सी आर ओ ई तो बेस्ट है और साथ ही साथ कंपनी का जो कर्जा है एकदम जीरो डेप्थ है। इसका मैनेजमेंट का यही कहना है कि इस कंपनी के ऊपर हमेशा उसका एक ही फोकस रहता है, वो है कर्जा। हमेशा वो डेप्थ को जीरो लिख करके ही चलते हैं और उसके अलावा वो ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं करता है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे पी जो पैग रेशियो है वो भी बेस्ट लेवल में यहाँ पे देखने को मिला। क्विक रेशियो भी ठीक ठाक है, ईबिटा मार्जिन भी बहुत शानदार देखने को मिला है और तीन साल में भी R O C performance best है। तो अगर सा, सारे पॉइंट्स अगर कंपनी को बेस्ट मिले और उस कंपनी आज देखा जाए तो डाउन साइड में ट्रेड कर रहा है, तो यही यही मेरे हिसाब से एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, जिस अपॉर्चुनिटी को आपको फायदे के हिसाब से देखना चाहिए। तो चलो सब कुछ मैं डिस्कशन में आपके साथ कर लेता हूँ। सबसे पहले मैं जो पॉइंट्स आपके साथ शेयर करूंगा वो है रिजर्व। देखिए कंपनी कितना प्रॉफिट किया कितना लॉस किया वो तो इंपॉर्टेंस है ही, साथ ही साथ कंपनी का रिजर्व कितना है, कितना कर्जा लिया और कितना कंपनी का फिक्स एसेट है वो देखना बहुत इंपॉर्टेंस है। देखिए कंपनी का जो रिजर्व है वो एक टाइम मतलब 2015 में आ, मान के चलिए सात साल पहले अगर चला जाओ तो 300 करोड़ के आसपास था, एकदम छोटा मोटा कंपनी का रिजर्व था। आज वो बढ़ के हो चुके 4000 करोड़ और उसी चीज़ को आप बोरिंग्स के हिसाब से देखेंगे तो 500 करोड़ के आसपास कर्जा था, आज वो कर्जे को मिटाकर सिर्फ 73 करोड़ के आसपास लेके आए। तो फिगर आउट देख लीजिए, बीच में तो 1000 करोड़ के ऊपर भी चला गया था, 1100 करोड़ के ऊपर भी चला गया था।
तो अदर्स कैपिटल के लाइबिलिटीज़ के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे भी लाइबिलिटीज़ भी अच्छा खासा देखने को मिला। अभी एक चीज़ मैं और भी आपको बता दूँ, कंपनी का आदर्श जो एसेट है, जो आदर्श एसेट में देखने को मिलेगा 2500 करोड़ के आसपास कंपनी का एसेट देखने को मिलेगा। और यहाँ पे 2500 करोड़ का जो एसेट है उसमें सबसे ज़्यादा कंपनी के ट्रेड रिसीवेबल हुआ। देखिए कंपनी के एक टाइम 300 350 करोड़ के आसपास ट्रेड मिलता था, अभी 1300 करोड़ के आसपास कंपनी के ट्रेड मिलना स्टार्ट हुआ। तो यहाँ पे बेस्ट अपॉर्चुनिटी मेरे हिसाब से देखने को मिला। और बाकी देखिए आप, आप तो समझदार है, मेरे ज़्यादा कुछ बोलने का जरूरत नहीं, क्योंकि कंपनी का अगर परफॉर्मेंस सही है तो उस कंपनी के ऊपर आपको लॉन्ग टर्म के लिए सोचना चाहिए, उस कंपनी के ऊपर कुछ अच्छा खासा देखने का आपको मिल सकता है। और इस सारे कारण मतलब पॉजिटिव कारण के चलते हुए कंपनी का जो प्रमोटर है उससे लेकर इंस्टीट्यूशन, एफ I S D S, हर किसी ने इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं। तो ओवरऑल इस कंपनी की जो परफॉर्मेंस है वो मैं आपके साथ शेयर किया हूँ। अभी रही बात कंपनी के ऊपर म्यूचुअल फंड वाले ने देखिए लास्ट कुछ मंथ्स में, जैसे मार्च, अप्रैल, जून, जुलाई, इस तरीके से कुछ मंथ्स में, सॉरी जुलाई में सेल ऑफ किया गया, बाकी सारे मंथ में अच्छा खासा बाइंग किया गया। और इस बाइंग होने के चलते हुए जो चार्ट पैटर्न सामने निकल के आ रहे हैं, मैं आपको एक ट्रेड भी मेंशन किया था, मैंने आपको ये भी बताया था कि यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग, ये जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस को यहाँ पे ब्रेकआउट यहाँ पे इस लेवल में स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम के साथ किया गया और ब्रेकआउट होने के बाद वो रिट्रेसमेंट भी किया। और उसके बाद देखिए फिर से मैंने आपको कहा यहाँ पे इस कैंडल के ऊपर एंट्री लिया था, मैंने आपको मेंशन भी किया था और मेरा टारगेट यहाँ तक था। फिर से मैंने कहाँ पे एंट्री लिया, देखिए फिर से रिवर्सल आया और उसके बाद ब्रेकआउट हुआ। तो मैं आपको फिर से बता रहा था कि ब्रेकआउट होने के बाद मैंने एंट्री नहीं लिया, मैं रिट्रेसमेंट देख रहा था, यहाँ पे रिट्रेसमेंट होकर के यहाँ पे एक ब्रेकआउट हुआ, तो इस कैंडल के ऊपर एंट्री मैं ले चुका हूँ और अभी टारगेट मेरा फिर से यहाँ तक था। तो छोटा छोटा टारगेट लेकर मैं चल रहा हूँ। और हाँ, आप कहेंगे सर आपने इतना छोटा छोटा टारगेट ले रहा है तो आपका टारगेट और स्टॉप लॉस कितना है? देखिए स्टॉप लॉस मेरा मिनिमम होगा, मेरा जितना टारगेट रहता है उससे 50% कम मेरा स्टॉप लॉस रहता है। अगर मान के चलिए मेरा टारगेट दो, मतलब मान के चलिए मेरा टारगेट 10% के आसपास है तो मेरा स्टॉप लॉस रहेगा 5% के आसपास, तो छोट 50% से भी कम स्टॉप लॉस मेरा रहता है। अभी आप कहेंगे सर अभी क्या कोई आ, ट्रेड का मौका मिलेगा? देखिए ट्रेड का मौका मिलेगा मतलब यहाँ पे देखिए एक अच्छा खासा ट्रेड बनने जा रहा है। यहाँ पे मेरे हिसाब से कप विथ हैंडल पैटर्न्स बनने वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक बड़ा सा कप बना और उसके साथ साथ एक अच्छा खासा रिवर्सल यहाँ पे हैंडल्स भी बना। तो मेरे हिसाब से इस कप विथ हैंडल पैटर्न जब कंप्लीट हो जाएगा तो एक बड़ा सा मूवमेंट है यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो मैं इस बड़ा सा एंट्री लेने के लिए इंतजार कर रहा हूँ। मैं छोटे छोटे जो एंट्री लिया था वो छोटे छोटे टारगेट के हिसाब से क्लोजिंग किया और एक बड़ा टारगेट लेकर मैं चलूंगा और इस बड़ा टारगेट के लिए मैं इंतजार कर रहा हूँ। जब मौका मिले तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है मदारसन सुमी इंटर सॉरी मदारसन सुमी वायरिंग्स लिमिटेड। तो मदरसन सुमी वायरिंग्स लिमिटेड जो है एक ऑटो इंसिलरीज कंपनी। तो इसके बारे में मैं बहुत बार आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ और मैं बार बार आपको इसी कंपनी के बारे में डिस्कशन इसीलिए करता हूँ क्योंकि देखिए आप जिस कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहेंगे और जिस कंपनी के ऊपर आप ट्रेड लेना चाहेंगे तो उस कंपनी को कुछ कुछ कंपनीज को मार्किंग कर लीजिए। ऐसे नहीं कि हर कंपनीज को आप, आप ट्रेड करते जाएंगे तो इसमें आपका ही लॉसेस होगा, क्योंकि देखिए कुछ कंपनीज के ऊपर अगर बार बार ट्रेड करेंगे तो वहाँ पे आपको उस कंपनी के बारे में जानकारी, उसके साथ साथ उस कंपनी के डिटेल्स आपको हमेशा दिखेगा। तो मेरे हिसाब से मदरसन सुमी वायरिंग्स लिमिटेड के ऊपर फोकस रखना चाहिए, क्योंकि इस कंपनी का ग्रोथ और पोटेंशियल हाई होने वाले हैं। और मेरे हिसाब से देखिए कंपनी कोई छोटा मोटा कंपनी है, 26,000 करोड़ के आसपास इसका मार्केट कैप है, इतना बड़ा कंपनी है। तो मेरे हिसाब से इस कंपनी के ऊपर फोकस रखना बनता है, क्योंकि इस कंपनी की जो स्ट्रेंथ है वो स्ट्रेंथ बहुत आ, शानदार देखने को मिलता है। R O C R O E best है और कंपनी का पी रेशियो थोड़ा सा हाई है और इंडस्ट्रीज पी रेशियो से कंपनी का पी रेशियो थोड़ा सा हाई है। कितना हाई है वो मैं आपको यहाँ पे दिखा सकता तो, मतलब दिखा सकता हूँ। आप देख सकते हैं कंपनी का पी रेशियो 53 के आसपास है और करंट जो पी रेशियो है वो 55 के आसपास है। इसका मतलब ठीक ठाक ही है, इतना ज़्यादा भी नहीं है उतना कम भी नहीं है, एक एवरेज के आसपास कंपनी का पी रेशियो देखने को मिला है। तो ओवरऑल कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है, मतलब प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करूँ तो कंपनी की जो सेल्स का ग्रोथ है वो करीबन हर क्वार्टर्स में कंपनी हर साल में खुद का सेल्स को ग्रोथ किया। तो आप कहेंगे सर सेल्स का तो ग्रोथ हुआ और एक्सपेंस को भी कंट्रोल में रखा और कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट भी किया, यार क्या यही प्रॉफिट काफ़ी है कंपनी के लिए? मेरे हिसाब से तो नहीं है। कंपनी का प्रॉफिट और भी बढ़ेगा क्योंकि कंपनी का बिजनेस बढ़ रहा है तो उस हिसाब से कंपनी का प्रॉफिट का भी रेशियो भी बढ़ेगा। तो इसके लिए आपको कुछ टाइम देना पड़ेगा, उस, उसके लिए कुछ पेशेंस के साथ आपको बन रहना पड़ेगा, तभी इस कंपनी के ऊपर आपको अच्छा खासा फायदा मिल सकता है। तो देखिए अपॉर्चुनिटी हमेशा आपको देता रहेंगे, आपको ये नहीं समझना है कि मैंने मिस कर दिया, मेरा जो ट्रेड बनना था मैं मिस कर चुका हूँ, अभी ट्रेड नहीं बनेगा, क्योंकि इस कंपनी के ऊपर भी एक अच्छा खासा ट्रेड बना था और मैंने आपको मेंशन भी किया था और मैंने खुद ट्रेड, जितने सारे ट्रेड मैं खुद लेता हूँ वही मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। एज ए एजुकेशन पर्पस में कोई भी बाई एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। तो कंपनी की खासियत यही यही पे है, कंपनी के देखिए शेयर कैपिटल हाँ कम होता गया, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, कंपनी के रिजर्व बढ़ता गया, तो कंपनी के जितना रिजर्व बढ़ेगा उतना ही कंपनी के लिए खास बनेगा। और दूसरी बात कंपनी के जो बोरिंग्स है उसके बारे में बात करूँ तो कंपनी का बोरिंग्स भी शानदार देखने को मिला। 96 से कंपनी के बोरिंग्स बढ़ के हो चुके 373। आप कहेंगे सर कर्जा बढ़ रहा है तो इसमें तो कंपनी का खतरा है। हाँ आपके बात सही है, कर्जा क्यों लिया वो देख समझना जरूरी है। देखिए कंपनी प्रॉफिट कितना किया, क्वार्टर, चलो नेट प्रॉफिट ही मैं साल भर के दिखा देता हूँ कितना, चलो मान लेता हूँ 480 करोड़। और कंपनी को इस बार कंपनी लाइबिलिटी कितना बाकी है 900 करोड़, और कंपनी कितना ट्रेड मिला अभी, कंपनी का प्रोजेक्ट मिला करीबन 800 करोड़, तो 800 900 करीबन 1700 करोड़ के आसपास, तो 1700 करोड़ सॉरी 800 करोड़ कंपनी का प्रोजेक्ट मिला और कंपनी का पेमेंट करना बाकी है अभी 900 करोड़ के आसपास। तो सोचिए इतना पैसा कंपनी से कहाँ, कंपनी को कहाँ से मिलेगा। तो कंपनी ने उतना तो प्रॉफिट नहीं कमाया, कंपनी तो सिर्फ 400 करोड़ का प्रॉफिट किया, तो बाकी 400 करोड़ पैसा कहाँ से आएगा। इसलिए कंपनी ने क्या किया, कर्जा लिया। तो समझने वाली बात है कि कंपनी ने आ, जिस बेसिस में कर्जा लिया वो बेसिस आपको देखना चाहिए कि कर्जा जो लिया गया वो किस बेसिस में है, लॉन्ग टर्म के लिए है कि शॉर्ट टर्म के लिए है। तो यहाँ पे एक चीज़ देखना, शॉर्ट टर्म के लिए भी कर्जा उतना ज़्यादा नहीं है, आ, उतना कम कम कर्जा है और लॉन्ग टर्म के लिए तो ना के बराबर है। तो कर्जा कहाँ पे है? कर्जा एक्चुअली लीज लाइबिलिटीज में। कंपनी कुछ लीज लिया प्रोजेक्ट के लिए, तो उस लीज लाइबिलिटी के हिसाब से 290 करोड़ के आसपास कंपनी का लीज लाइबिलिटी देखने को मिला। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से एक पॉजिटिव साइंस है इस कंपनी की तरफ से मेरे हिसाब से। तो कंपनी का ग्रोथ होने का चांसेस हायर चांसेस है, इसलिए इन्वेस्टर भी इस कंपनी के ऊपर धीरे धीरे करके होल्डिंग को मेंटेनेंस किया, होल्डिंग को इंक्रीज भी किया। अभी रही बात इस कंपनी के ऊपर म्यूचुअल फंड वाले ने क्या किया आप देखेंगे तो लास्ट कुछ क्वार्टर्स में सेल ऑफ किया। अभी सेल क्यों किया जा रहा है? क्योंकि लास्ट कुछ मंथ से बाई किया गया था फरवरी मार्च अप्रैल में, अभी सेल किया जा रहा है, तो उसके पीछे कारण तो होगा ना। हाँ, कारण मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ, देखिए मार्च अप्रैल में तो सॉरी फरवरी मार्च अप्रैल इस तीनों मंथ में देखिए किस तरीके से बाइंग हुआ। और जब बाइंग इतना शानदार आया था और यहाँ पे देखिए कफ sorry shoulder come head come shoulder बना था और यहाँ पे ब्रेकआउट भी हुआ था, कंफर्मेशन भी मिला और 15% के यहाँ पे प्रॉफिट प्रॉफिट मिला। जब इतना शानदार प्रॉफिट बुक मिला तो हर कोई तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करेंगे ना, तो प्रॉफिट बुकिंग हुआ तो इसलिए करेक्शन भी हो रहा है। तो उतना ज़्यादा करेक्शन नहीं हो रहा है, मेरे हिसाब से कंपनी हायर लेवल को भी ब्रेक करने के लिए तैयार हो रहा है। यहाँ पे फिर से एक अपॉर्चुनिटी बनेगा शोल्डर कम हेड कम शोल्डर का, तो उसके लिए मैं इंतजार कर रहा हूँ, तब मैं अच्छा खासा एक ट्रेड बनेगा जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो अच्छा लगा इस वीडियो को तो प्लीज़ लाइक जरूर कर देना। तो थर्ड जो कंपनी है जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है टाटा मोटर्स। देखिए टाटा मोटर्स टाटा ग्रुप के एक सबसे आ, एक पुराना कंपनी है और टाटा मोटर्स एक टाटा ग्रुप को एक अलग तरीके से रिप्रेजेंट भी करते हैं। आप सभी जानते हैं टाटा मोटर्स के अलग अलग कैटेगरीज वाइज बिजनेस है, मतलब अलग अलग कैटेगरीज वाइज व्हीकल्स वो बेचते हैं। जैसे पैसेंजर व्हीकल्स भी हो गया, साथ ही साथ वो हैवी व्हीकल्स को भी बेचते हैं, साथ ही साथ वो बसेस भी बेचते हैं, ट्रक्स भी बेचते हैं। तो इसका मतलब हर कैटेगरीज में टाटा मोटर्स आपको दिखेगा। तो टाटा मोटर्स के जो लेवल्स था वो 64 रुपीज़ तक आ गया था कोविड के टाइम में, और उसके बाद देखिए जो धमाका दिया वो देखने का लायक है। टेन टाइम्स रिटर्न कंपनी बना के दिया, तो टेन टाइम्स रिटर्न बना के दिया वो भी तीन साल के अंदर अंदर। तो यही है पावर, आ, सही कंपनी में अगर सही टाइम में आपने निवेश कर दिया तो आपको अच्छा खासा एक धमाका प्रॉफिट रेशियोज मिल सकता है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि आप कहेंगे सर हर कोई कंपनी क्या इस तरीके से प्रॉफिट दे सकते हैं। आपको ये देखना है कंपनी का बिजनेस क्या है और उस बिजनेस का आ, कंपनी कितना फ़ायदा कंपनी को आ रहा है, और आपको ये देखना है कंपनी जिस बिजनेस कर रहे हैं उस बिजनेस में उसका कौन सा प्रोडक्ट सबसे डिमांडेबल है। देखिए इस कंपनी का सबसे ज़्यादा डिमांडेबल जो प्रोडक्ट है वो है जैगुआर एंड लैंड रोवर।
जहाँ से कंपनी का सिक्सटी सेवन परसेंट रेवेन्यूज आ रहा है। और टाटा कमर्शियल व्हीकल्स के ऊपर नाइनटीन परसेंट, पैसेंजर व्हीकल्स के ऊपर इलेवन परसेंट और व्हीकल्स फाइनेंस के ऊपर टू परसेंट और अदर्स के ऊपर वन परसेंट। तो ओवरऑल इसका जो मेन बिजनेस है देखा है तो जैगुआर एंड लैंड रोवर है। देखिए मेरे कहने का मतलब है जैगुआर एंड लैंड रोवर इसका सबसे ज़्यादा लग्जरीज गाड़ियाँ है और इसका डिमांड मार्केट में बढ़ते जा रहा है, क्योंकि लोगों के देखिए इंडिया में क्या हो रहा है आप ध्यान से देखना, रास्ते में आपको आ, मतलब लग्जरीज गाड़ियाँ सबको देखने को मिल जाएगा। मतलब दस, पाँच से दस करोड़ से भी ज़्यादा, पंद्रह पच्चीस करोड़ तक भी गाड़ियाँ आपको देखने को मिल जाएगा। तो ऐसे गाड़ियाँ इंडिया में क्यों आ रहा है? क्योंकि लोग चाहते हैं, लोगों के हाथ में बहुत सारा, बहुत कुछ सारे लोगों के हाथ में बहुत सारे पैसे हैं, तो वो चाहते हैं खुद का लग्जरीज दिखाने के लिए। तो लग्जरीज दिखाने के लिए वो इस तरीके से गाड़ी को खरीदते हैं। तो इंडिया में अगर किसी भी इंडियन ब्रांड को खरीदना है, उसको इंडियन ब्रांड का किसी भी पॉपुलर लग्जरीज गाड़ी को उसको खरीदना है, तो वो जैगुआर एंड लैंड रोवर को ही खरीद सकते हैं। क्योंकि वो कहेंगे सर मैं इंडिया का ब्रांड का खरीदारी करूंगा, तो जैगुआर और लैंड रोवर ही खरीदारी कर, कर पाएंगे। क्योंकि इंडिया में जितने सारे कंपनी है, जैसे मारुति हो गया, महिंद्रा हो गया, इसके कोई लग्जरीज गाड़ियाँ ही नहीं है, वो हाई प्राइस की गाड़ियाँ नहीं है। एक एकमात्र देखा है तो जैगुआर और लैंड रोवर का है। बाकी दूसरे जितने सारे कंपनी से वो बाहर की कंट्रीज की गाड़ियाँ हैं। तो मेरे हिसाब से इस कंपनी के ऊपर फोकस रखना आपको जरूरी, जरूर मैं सोचता हूँ फोकस रखिए, क्योंकि कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट भी कर रहा है, लॉस मेकिंग कंपनी प्रॉफिट में लेके आया, उसके साथ साथ कंपनी डेप्ट को भी कम किया। पाँच छः परसेंट के आसपास डेप्ट था, वो कम होकर तीन परसेंट के आसपास आया। और रही बात कंपनी के जो प्रॉफिट एंड लॉस, आप ध्यान से देखेंगे क्वार्टरली में दिखा दूँ, देखिए सेल्स किस इस बार हाईएस्ट सेल्स देखने को मिला लास्ट कुछ क्वार्टर्स में। कंपनी सेल्स को मेंटेन करने के बाद कंपनी प्रॉफिट भी अच्छी तरीके से जनरेट किया और इस प्रॉफिट होने के बाद कंपनी ने अच्छा खासा यहाँ पे फ़ायदा भी कंपनी देने स्टार्ट किया और बड़े से बड़े जो मतलब ट्रेडर्स है अच्छा खासा पैसा इस कंपनी से कमाया है। आप भी इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे तो अच्छा खासा आपको फ़ायदा भी मिला है। तो मेरे पास इस कंपनी के seventy two seventy five rupees के आसपास यहाँ पे होल्ड है अभी भी शेयर, तो मैं कंटिन्यूसली होल्ड करूँगा। और इसके ऊपर मैंने एक चार्ट पैटर्न्स में आपको मेंशन करके दिया, उसको दिखाओ। उससे पहले कंपनी के ऊपर देखिए लास्ट कुछ मंथ से आ, जो बाई कंटिन्यूसली हो रहा था उसको अभी सेल में कन्वर्ट हो गया, क्योंकि 600 के ऊपर हर बहुत सारे लोग एग्जिट हो रहा था और एग्जिट मतलब प्रॉफिट बुकिंग किया था। तो मई जून जुलाई इस तीनों मंथ में इस 600 के लेवल को टच किया, तो इस तीनों मंथ में अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिला है। अभी देखिए टाटा मोटर्स के चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को। तो यहाँ पे दो तरीके से ट्रेड बना है। एक अगर देखेंगे तो लॉन्ग जो जर्नी है उस हिसाब से देखा तो एक लॉन्ग एंट्री बना, और दूसरे तरीके से देखेंगे तो एक शॉर्ट एंट्री भी बना। तो शॉर्ट एंट्री का टारगेट यहाँ पे अचीव जल्द से जल्द हो जाएगा मेरे हिसाब से। यहाँ पे दो बार शोल्डर बना, उसके बाद एक हेड बना, उसके बाद फिर से एक शोल्डर बना और यहाँ पे शोल्डर का एंट्री भी हुआ। और मेरा टारगेट जो है, फर्स्ट जो टारगेट है वो एक्चुअली थर्टी वन परसेंट के आसपास टारगेट बन सकता है और टारगेट बनेगा करीबन सिक्स हंड्रेड नाइन्टी एट के आसपास। ये तो फर्स्ट एंट्री लेवल है। सेकंड एंट्री लेवल जो मैंने आपको मेंशन करके दिया वो कुछ इस तरीके से आप ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे एक शोल्डर बना, उसके बाद एक बिग कप बना, सॉरी मैं एक बार फिर से बनाना चाहूँगा, शोल्डर कम बिग यहाँ पे क्या बना, एक हेड बना, आ, उसके बाद फिर से एक छोटा सा यहाँ पे शोल्डर बना। तो शोल्डर कम हेड कम शोल्डर बना, तो उसके हिसाब से यहाँ पे एक बड़ा एंटी लेवल बन सकते हैं। तो मैं फर्स्ट टारगेट को अचीव होने के बाद ही वो सेकंड टारगेट कहाँ तक है मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। और मैंने प्रीवियस वीडियो में भी आपको शेयर किया था, वो next level actually next level करीबन करीबन 1100 के आसपास टारगेट बन सकता है। तो मैं इस 1100 लेवल को टारगेट को लेने के लिए मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ और बाकी देखा जाएगा क्या होने वाला है। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है G N A Excels limited. तो G N A Excels limited एक आ, देखा जाए तो ऑटो इंसिलरीज कंपनी है। तो इस कंपनी की खासियत यही है कि कंपनी कंटिन्यूसली यहाँ पे अच्छा खासा जर्नी कंपनी दिखाया और अच्छा खासा रिटर्न भी दिया, और इसी हिसाब से कंपनी अच्छा खासा आपको रिटर्न देने के बाद आप देखेंगे कंपनी किस तरीके से धमाका आपको रिटर्न दिया। ऐसे नहीं कि कंपनी खराब है, सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ और रिटर्न ऑफ इक्विटी सब कुछ पॉजिटिव देखने को मिला। तो शायद इसलिए प्रोमोटर ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया बोनस देने का। फर्स्ट सितंबर मतलब कल के दिन आपको इस कंपनी का एक के बदले एक शेयर आपको मिल जाएगा। तो I hope video में आपको बहुत कुछ जानने को मिला। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपनी ख्याल रखिए, धन्यवाद।